पत्रकार हैं। राहुल, जरा आपसे समझना चाहेंगे, ये एंटी डिफेक्शन लॉ जो है वो बहुत अहम रोल प्ले करता है, तो उसके लिए तेरह मिनिमम जो है वो विधायक चाहिए होंगे, तो क्या लगता है आपको किस तरह के समीकरण बन रहे हैं अभी?
देखिए, मैं दो तीन बातें इसमें कहूंगा कि पहले आपने जो सवाल पीछा पूछा उसका जवाब देता हूं। एंटी डिफेक्शन का जहां तक सवाल है, केवल टूटना जो है वो काफ़ी नहीं है। उनको या तो किसी दल में शामिल होना होगा या उन्हें यह प्रूव करना होगा कि वो ओरिजिनल Congress हैं। इसके अलावा अगर वो सिर्फ टूट जाते हैं तो वो बाकायदा एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर आएंगे और उनका निष्कासन हो सकता है और उनकी सदस्यता जा सकती है। ये बड़ा साफ है एंटी डिफेक्शन।
फिर सरकार नहीं गिरती उस सूरत में?
नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ एंटी डिफेक्शन क्या है, मैं वो बता रहा हूँ।
जी।
सरकार तो गिरी जाएगी अगर वोट अगेंस्ट कर दिया किसी ने तो। तो दूसरी बात अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सच में Harsh Mahajan जो है उनकी लॉटरी ही लगी है, क्योंकि पहली बार Rajya Sabha के चुनावों में जो है वो सेक्शन 102 जो है, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, उसका यूज़ किया गया है और रूल 75 और जो 81 है कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस का, उसका इस्तेमाल किया गया है।
जी।
इसमें बाकायदा अगर किसी विधायक किसी Rajya Sabha के कैंडिडेट के लिए बराबर वोट पड़ जाते हैं तो बाकायदा लॉटरी ही निकलती है। एक वोट निकाला जाता है, वो वोट पे जिसका नाम होता है वो आदमी हार जाता है Rajya Sabha में।
हाँ। हाँ।
अगर आपने किसी एक आदमी का जो उसमें जो लॉट्स, जो ड्रॉ ऑफ लॉट्स है उसमें एक वोट निकाला जिसका नाम होगा वो हार जाएगा। इससे उल्टा है लोकसभा में, लोकसभा में भी ये कानून है, लेकिन उसमें जिसका नाम निकलता है वो जीत जाता है, उसको एक वोट ज़्यादा मिल जाता है।
जी।
तो ये टेक्निकलिटी है इस सारे वोट की। अब जहां तक सरकार गिरने का सवाल है तो अभी बजट सेशन चल रहा है, अगर बजट सेशन में बजट पास नहीं होता तो जो सुक्खू सरकार है वो गिर सकती है। और दूसरा ये भी बात है कि देखिए, मुझे लगता है कि BJP क्या सच में जो है वो चाहेगी कि इस वक्त सरकार गिर जाए। बहुत ही नेगेटिव पब्लिसिटी होती है जब आपकी इस डिफेक्शंस के कारण जो है सरकार गिर जाए किसी की, तो ये होती है। लेकिन अगर अपने ही भार में Congress की सरकार गिर गई, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि 20 ऐसे विधायक हैं जो कि चाहते हैं कि जो सुक्खू हैं वो मुख्यमंत्री पद पे ना रहें, इसीलिए शायद जो आला कमान है उनकी तरफ से दो ऑब्जर्वर जो हैं वो।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, और Congress भी उसकी तैयारी कर रही है कि सरकार किसी तरह बच जाए, फिर चाहे सुक्खू को हटाना ही क्यों ना पड़ जाए। मेरे सहयोगी अरुण शिमला से सीधे हमारे साथ जुड़ रहे हैं और विधानसभा के बाहर ही वो खड़े नजर आ रहे हैं मुझे। अरुण, जरा आप ये बताएं, जबरदस्त हलचल अभी कुछ ही देर में होगी। हेलीपैड की तस्वीरें हम दिखा रहे थे जहां चौपर से पहुंच रहे हैं ये विधायक, जो बागी विधायक हैं।
चूंकि पंचकुला से उनको यहाँ आना था, विधानसभा सत्र में हिस्सा लेना था, इसलिए उनको चौपर से आना पड़ेगा क्योंकि समय कम है और 11 बजे ही विधानसभा अध्यक्ष हो सकता है कोई रूलिंग दे दें अगर Congress से इन बागी विधायकों की बात नहीं बनती है। इस वक्त मैं विधानसभा के सामने हूं, जरा एक बार तस्वीरें मैं आपको दिखा देता हूं। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में जो विधायकों का पहुंचना शुरू हो गया है, भारी सुरक्षा अमला यहाँ पर तैयार है और न सिर्फ हिमाचल प्रदेश पुलिस यहाँ पर व्यवस्था में लगी हुई है, बल्कि अगर आप देखेंगे तो पैरामिलिट्री फोर्स के जवानों को भी यहाँ पर तैनात किया गया है, क्योंकि हंगामा हो सकता है, क्योंकि सदन के अंदर और सदन के बाहर दोनों तरफ जिस तरह से जयराम ठाकुर ने आज आरोप लगाया है कि जो मार्शल थे सदन के अंदर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के विधायकों के साथ मिसबिहेव किया, उनके साथ अपमानजनक शब्द तरीके से उनको पकड़ा है, उनके गर्दन तक हाथ गया है, तो इस सबको हंगामे को के आसार को देखते हुए यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता की गई है। रही बात आज की रणनीति की, तो देखिए BJP की रणनीति है कि बजट पर कट मोशन के दौरान डिवीजन की मांग की जाए, सिर्फ ध्वनिमत से न पास कराया जाए। जब डिवीजन मांगा जाएगा तो साफ हो जाएगा कि सरकार के साथ कितने विधायक हैं और सरकार के खिलाफ कितने हैं, बहुमत सरकार के पास है या नहीं। और BJP को लगता है कि इस जरिए वो सरकार गिरा सकती है, जबकि Congress दूसरी रणनीति पर काम कर रही है। Congress छह विधायकों से बातचीत कर रही है, अगर वो मुख्यमंत्री को हटाकर किसी और को मुख्यमंत्री बनाने पर सहमत हो जाते हैं तो Congress आलाकमान मुख्यमंत्री बदल सकता है, और अगर वो तैयार नहीं होते हैं तो उनको डिस्क्वालीफाई।
बिल्कुल
देर पहले राजेंद्र राणा News18 से जुड़े, उन्होंने कहा कि सरकार बनने के बाद सिर्फ उनको जलालत मिली है।
बिल्कुल, आप जरा समझते हैं।
कई बार उन्होंने मुख्यमंत्री बद, बदलने की मांग जो है वो हाईकमान के सामने रखी थी, लेकिन उनकी इस मांग को नजरअंदाज किया गया और इसलिए ये छह विधायक जो हैं वो खफा हुए हैं। और ये छह विधायकों के अलावा अन्य विधायक भी जो हैं वो इस समय भाजपा के संपर्क में हैं, क्योंकि सीधे तौर पर यह कहा जाए कि चौदह महीने की सरकार को अब एक गिर भी सकती है या फिर मुख्यमंत्री बदले जा सकते हैं। एक बड़ा झटका जो है वो सरकार में जरूर देखने को मिल सकता है। ये एक अहम जानकारी इस समय दर्शकों से बता रहे हैं, क्योंकि हिमाचल प्रदेश के जो सोर्सेस हमें जानकारी दे रहे हैं कि दल बदल कानून से बचने के लिए भाजपा की जो रणनीति बनी है उसमें छह विधायकों के अलावा सात और कांग्रेसी विधायक उनको साथ में लाने की कोशिश में इस समय भाजपा लगी हुई है। और जो सोर्सेज भाजपा के बता रहे हैं कि दो मंत्री भाजपा के संपर्क में है, इसके अलावा पांच अन्य विधायक जो हैं वो भाजपा उनके साथ संपर्क जो है वो साध रही है। तो ऐसे में सीधी तस्वीरें ताऊ देवीलाल स्टेडियम से हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि किस तरह से अब चौपर के जरिए इन विधायकों को यहां से लेकर जाया जा रहा है। क्या इनको सीधा शिमला लेकर जाया जाएगा या कहीं और लेकर जाया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन हिमाचल की राजनीति से जुड़ी सबसे बड़ी खबर ग्राउंड जीरो से News18 आप तक पहुंचा रहा है कि किस तरह से चौपर में ये विधायक बैठ चुके हैं। इनके मोबाइल जो है वो बंद हो चुके हैं। Congress हाईकमान इनसे संपर्क जो है वो अभी तक साध नहीं पाई है, क्योंकि इनके मोबाइल फोन जो है वो बंद हैं। और इस समय भाजपा जो है, भाजपा इस समय हिमाचल प्रदेश में एक बड़ी उथल-पुथल जो है वो करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जो हिमाचल भाजपा के सोर्सेस हमें जानकारी दे रहे हैं कि दल बदल कानून से बचने के लिए भाजपा की जो नई रणनीति बनी है, इन छह विधायकों के अलावा सात अन्य कांग्रेसी विधायकों को साथ लाने की जुगत में लगी है। उनकी जिम्मेदारी जो है वो राजेंद्र राणा को दी गई है और राजेंद्र राणा के संपर्क में कुछ और विधायक भी इस समय हैं। और राजेंद्र राणा जो थोड़ी देर पहले News18 से उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि सरकार बनने के बाद सिर्फ जलालत जो है उनको मिली है, अब गेंद आला कमान के पाले में है। अगर मुख्यमंत्री को बदला जा, बदला गया तो बात आगे बढ़ेगी और हम मेरे पास सारे रास्ते खुले हैं। वहीं जो Congress हाईकमान है उनके सोर्सेस हमें जानकारी दे रहे हैं कि सुक्खू को नहीं बदला जाएगा, ये हाईकमान ने तय कर लिया है, चाहे सरकार गिर जाए लेकिन सुखविंदर सुक्खू को नहीं बदला जाएगा। तो ऐसे में अब जब राजेंद्र राणा News18 से बातचीत कर रहे थे, उन्होंने कहा मेरे लिए सारे रास्ते खुले हैं, आ, आ, फैसला जो है वो Congress आला कमान ने करना है, हमें ये मुख्यमंत्री मौजूद नहीं है, इन छह विधायकों के अलावा मेरे संपर्क में कुछ अन्य विधायक भी हैं और मुझे आ, अपनी मेंबरशिप जाने का कोई डर नहीं है, हम दोबारा चुनाव करवा।
तो तस्वीरें हम पंचकुला से हमारे सहयोगी पंकज कपाही दिखा रहे थे। चौपर से रवाना हुए हैं शिमला के लिए और कुछ ही देर में लैंड करेंगे क्योंकि 11 बजे बजट सत्र शुरू होना है, विधानसभा का सत्र शुरू होना है, ऐसे में वक्त कम है इसलिए उन्हें वहां पहुंचना है। राहुल, जरा अब यह समझाइए Congress की दिक्कत क्या है? जब जब कष्ट आता है Congress पे, संकट आता है, राहुल गांधी नहीं होते हैं, अभी वो लंदन में बैठे हैं। यहां BJP के राजीव बिंदल हैं, वो मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन Congress के नेता नहीं मिल पा रहे हैं अपने बागी विधायकों से। और सुक्खू जो है 40 से अगर 20 हो जाते हैं तो क्या आपको लगता है दिक्कत सुक्खू के साथ हुई और जो Congress के विधायक हैं उनको क्या दिक्कत थी सुखविंदर सिंह सुक्खू से?
देखिए, जो हिमाचल प्रदेश में, आप तो खुद भी हिमाचल से हैं, तो हिमाचल प्रदेश में जो Congress की जीत हुई है वो इसके बावजूद हो गई कि वहाँ पे दो बड़े-बड़े गुट हैं। एक सुक्खू का गुट है, दूसरा जो गुट है वो प्रतिभा सिंह यानी जो पूर्व मुख्यमंत्री थे राजा वीरभद्र, उनके जो पत्नी है और उनके बेटे जो विक्रमादित्य हैं उनका गुट है। अब इन दोनों गुटों के बीच में जो कश्मकश है, जो रस्साकशी है, वो चलती ही रहती है। अब ऐसे में ये जो Harsh Mahajan हैं, ये बहुत ज़्यादा वीरभद्र सिंह के क्लोज रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनके राइट हैंड मैन माने जाते थे, उनको बहुत पसंद करते थे। और अभी भी जो, जो गुट, जो प्रतिभा सिंह का गुट है, वो ज़्यादा इस दबाव को डाल रहा है कि जो सुक्खू हैं उनको मुख्यमंत्री पद से हटाया जाए। तो ये जो वहाँ की अंदरूनी जो, जो कश्मकश है Congress की, वो दिखाई देती है। अब राहुल गांधी का जहाँ तक सवाल है, मैं शुरू से ये मानता हूँ कि Rahul Gandhi full time politician हैं ही नहीं। वो किसी भी, अभी देखिए, अब आपको विपक्षी गठबंधन को बनाना था जिसमें बाकी सारे जेडीयू बाहर चला गया, बाकी सारा जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, राहुल गांधी को बैठ के उस जो गठबंधन है उसको बनाना चाहिए था, ना कि वो कोई आ जाए या ना आ जाए, ऐसा लगता है उनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी
तो ये जो एक फुल टाइम पॉलिटिशियन ना होने का जो उनका जो एक इमेज जाती है, ये सही नहीं है उनके।
जी बिल्कुल। और मेरे दो दो सहयोगी इस वक्त हमारे साथ हैं, यतेंद्र हैं और साथ ही साथ हमारे साथ अरुण भी मौजूद हैं। यतेंद्र, पहले आपके पास आना चाहेंगे।